Assalamualaikum, welcome to my cooking channel cookwithshireenkhazi। आज मैं बना रही हूँ pakode wali dahin ki kadi। बहुत इजी एंड सिंपल सी रेसिपी है और मैंने बहुत ही कम मसालों में pakode wali dahin kadi को बनाया है। तो चलिए इसकी रेसिपी देख लेते हैं। देखिए, मैंने अभी इधर एक बाउल ले लिया है। अभी हम इसमें डालेंगे एक बड़ी कटोरी दही, आधी कटोरी बेसन डाल देंगे। दही ज़्यादा डालेंगे और बेसन कम डाल देंगे। अभी हम दही और बेसन को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अभी हमने दही दही वाले कटोरे से दो कटोरी पानी डाल देंगे। अभी हम इन सबको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अभी हम इसमें डालेंगे दो तीन चुटकी हल्दी पाउडर और इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए, मैंने दही और बेसन को अच्छे से मिक्स कर लिया। देखिए, मैंने इतना पतला रखा है इसको। फिर हम गरम करेंगे तो ये कढ़ी गाढ़ी हो जाएगी। देखिए, मैंने अभी इधर एक कढ़ाई ले लिया है। कढ़ाई में अभी हम डालेंगे एक बड़ा चम्मच ऑयल। ऑयल अच्छे से गर्म होने के बाद अभी हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच राई और ज़ीरा और थोड़े से कड़ी पत्ता, एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। अभी हम इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अभी हम इसमें डालेंगे एक चम्मच हरी मिर्च का पेस्ट और इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अभी हम इसमें डालेंगे एक चम्मच नमक, आधा चम्मच हल्दी पाउडर। अभी हम इसमें डालेंगे बारीक कटे हुए धनिया के पत्ते। अभी हम इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अभी हम कढ़ाई में दही को डाल देंगे। देखिए, मैंने कढ़ाई में दही को डाल दिया है। अभी हम इसको मिक्स करते रहेंगे जब तक कि dahin ki kadi में उबाल ना आ जाए। देखिए, dahin ki kadi अच्छे से उबल चुकी है। अभी हम ढककर इसको साइड में रख देंगे। चलिए अभी हम पकौड़े को बना लेंगे। देखिए, मैंने इधर दो बारीक कटी हुई प्याज ले लिया है। अभी हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, आधा चम्मच हरी मिर्च का पेस्ट, दो तीन चुटकी हल्दी पाउडर और एक चम्मच नमक डाल देंगे। अभी हम इसमें डालेंगे बेसन यानी चने का आटा और अभी हम इसमें डालेंगे बारीक कटे हुए धने के पत्ते और थोड़ा सा अजवाइन को क्रश करके डाल देंगे। अभी हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा पानी। अभी हम आटे को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए, मैंने आटे को अच्छे से मिक्स कर लिया। चलिए अभी हम इसके पकौड़े बना लेंगे। देखिए, मैंने कढ़ाई में ऑयल डाल के ऑयल को अच्छे से गर्म कर लिया है। अभी हम इसमें पकौड़े को बना लेंगे। अभी हम इसको दूसरी तरफ पलट देंगे।
देखिए माशाल्लाह पकौड़े बन के रेडी है। देखिए अच्छा सा कलर आ चुका है इस पर गोल्डन कलर। तो चलिए अभी हम इसको निकाल लेंगे। अभी हम Dahin ki Kadi में पकौड़े को डाल देंगे। देखिए मैंने पकौड़े को डाल दिया है। अभी हम 10-15 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे ताकि ये पकौड़े अंदर से अच्छे से भीग जाएं। चलिए अभी हम इस पर तड़का लगा देंगे। देखिए मैंने इधर एक छोटा पैन रख लिया है। अभी हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच ऑयल। ऑयल अच्छे से गर्म होने के बाद अभी हम इसमें डालेंगे थोड़े क्रश किए हुए लहसुन। अभी हम सबको थोड़ा सा ब्राउन कलर होने तक अच्छे से पका लेंगे। अभी हम पैन में डालेंगे बारीक कटे हुए धनिया के पत्ते। आपके पास साबुत लाल मिर्च हो तो आप उसको भी इसमें डाल सकते हैं। अभी हम सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। गैस को ऑफ करके 2-3 चुटकी ही लाल मिर्च पाउडर इसमें डाल देंगे और उसको भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। अभी हम कढ़ी पे तड़का लगा देंगे। देखिए माशाल्लाह pakodewali dahin ki kadi बन के रेडी है। बहुत इजी एंड सिंपल सी रेसिपी थी। तो आपको मेरी वीडियो कैसी लगी प्लीज़ ज़रूर बताएं। अगर मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें। अल्लाह हाफिज़।